Hello to all, I think आप लोग बहुत अच्छे होंगे। uh, मैंने अपना लास्ट लेक्चर पे work and time के बारे में बताया था, जिसमें कि मैंने बेसिक्स कॉन्सेप्ट के बारे में बात किया था। तो आज उसी से रिलेटेड सवाल है। इसमें मेरा दो टाइप का सवाल है, टाइप ए और आपका टाइप बी, जिसको हम लोग यहाँ पर इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा मेरा, जिसमें कि आपका type B, C and D होगा, जिसमें कि तो बी सी डी तक कंप्लीट करेंगे तो ओवरऑल मेरा जो होगा work and time से रिलेटेड आप सवाल को सॉल्व करने में अनेबल होंगे। देखिए, मेरा ये मकसद नहीं है कि मैं आपको सारे के सारे सॉल्व करके या सवाल सॉल्व करके दूं। मेरा मकसद ये है कि आप अपने हर टाइप के क्वेश्चन से रूबरू हो और हर टाइप के क्वेश्चंस को बनाने में सक्षम हो, ताकि आप एग्जाम में हर तरह के सवाल को आसानी से कम समय में आप बना सको। तो चलिए <clears throat> start करते हैं। और आप लोग सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है इससे work and time से रिलेटेड, तो प्लीज जाके आप पहले वो देखिए, उसके बाद ही इसे देखिए, तब आपका जो होगा कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर होगा। मेरा इस लेक्चर मतलब ये जो यूट्यूब के जरिए मैं सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट को क्लियर करना चाहता हूँ। कॉन्सेप्ट आपका जितना क्लियर होगा उतना ज्यादा आपका मैथ्स भी इजी तरीका से कम समय में बनेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मेरा जो पहला सवाल है, पहला नंबर का जो सवाल है कि ए जो है किसी काम को छह दिन में करता है, यानी कि आपका ए जो है सिक्स डेज में किसी काम को करता है, बी नाइन डेज में करता है, बी नाइन डेज में करता है, तो दोनों मिलके इस काम को कितना दिन में करेंगे। इसका सिंपल सा फॉर्मूला था x into y by x plus y, यानी कि हम सिंपली ए इंटू अगर कर दे तो यानी कि six into six into nine और आपका ये छह और नौ को जोड़ दे तो पंद्रह, तीन दुना छह, सॉरी ये दुना होगा, तीन पच्चीस पंद्रह, नौ दूनी अट्ठारह बटे पांच आएगा। अगर हम इसको करें तो पांच दिया पंद्रह तीन, यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स। ये सिंपल फॉर्मूला में बैठाया, मैंने आंसर निकाला। आ, आप लोग प्लीज एक बार वो वीडियो देख लीजिएगा तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज अगर नहीं देखे हैं तो वो वीडियो फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, वो वीडियो देखिए, उसके बाद ही इसको आगे बढ़े तो आपका एकदम कॉन्सेप्ट सही रहेगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बहुत आसान है, अगर आपका फॉर्मूला और कॉन्सेप्ट एकदम रेडी है आपके दिमाग में पूरी तरह से अच्छी तरह से, तो आपके लिए सवाल बनाना भी काफी ज्यादा आसान है।
तो सेकेंड नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या है कि ए एक काम को पंद्रह दिन में, बी बीस दिन में कर सकता है। तो ए पंद्रह दिन में और बी बीस दिन में कर सकता है, तो हम कैलकुलेट करते हैं कि दोनों मिलके कितना दिन में करेगा। दिया हुआ है ए मेरा पंद्रह दिन में करता है, बी मेरा उसको बीस दिन में करता है। तो हम निकालेंगे यहाँ पर कि ए और बी दोनों मिलके इस काम को कितने दिन में करेंगे। तो पंद्रह गुना बीस और यहाँ पर जुड़ जाएगा तो यानी कि पैंतीस, पांच सत्ते पैंतीस, पांच तिया पंद्रह, यानी कि आपका साठ बटे सात आया। ये तो इतना दिन हो गया। तो अगर हम बात करें, पूछे आपसे कि एक दिन में ये कितना काम करेगा, कितना पार्ट काम करेगा, तो ये सात, इसका उल्टा हो जाएगा, यानी कि आपका सात बटे साठ हो जाएगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि चार दिन में, देखिए सवाल है कि वो चार दिन में कितना काम करता है, एक साथ काम किया। तो चार दिन में अगर काम किया तो यानी कि इस पे चार गुना हो जाएगा, तो सात गुना चार बटे साठ, ये पंद्रह बार में कट गया, तो आपको आ गया सात बटे पंद्रह। तो चार दिन में वो सात बटे पंद्रह पार्ट काम कर दिया, तो मेरा काम कितना बच गया, टोटल काम एक होता है तो एक माइनस सात बटे पंद्रह कर देते हैं बाय एक। तो इसका अगर हम एलसीएम ले एक और पंद्रह का तो पंद्रह ही आएगा, एक को पंद्रह से भाग देंगे तो पंद्रह आएगा, पंद्रह को एक से गुना करेंगे तो पंद्रह आएगा, तो पंद्रह और पंद्रह को पंद्रह से भागा देंगे तो एक आएगा और एक को सात से गुना करेंगे तो सात आएगा, तो पंद्रह में सात गया तो आठ, आठ बटे पंद्रह। पूछ रहा है कि शेष कितना काम बच जाता है। देखिए चार दिन तो एक साथ में काम करते हैं, तो अब कितना काम हिस्सा बचा हुआ है, तो मेरा आ गया बचा हुआ हिस्सा आठ बटे पंद्रह। क्लियर है? देखिए कितना आसानी से बन गया ना, क्योंकि मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर है। कॉन्सेप्ट अगर मेरा क्लियर रहेगा तो हम आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट टाइप बी के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर हम दो ही टाइप के बारे में डिस्कस करेंगे, टाइप ए और टाइप बी, और <clears throat> टाइप सी डी ई जो होगा मेरा वो नेक्स्ट लेक्चर का वीडियो जो आएगा उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट, यहाँ पर आपका हो गया ये तीसरा नंबर। सवाल को समझते हैं। यहाँ पर है कि एक कार्य को समाप्त करने के लिए P तथा Q की जो कार्य क्षमता है यानी कि एफिशिएंसी जो है तीन अनुपात चार है। तो काम खत्म करने के लिए दोनों के लिए जो दिनों का अनुपात होगा वो क्या कितना निकलेगा वो निकालना है। तो हम एक फॉर्मूला पढ़ चुके हैं, वो क्या है कि m इंटू मतलब m1 और d1 E1 भी डाल देते हैं, एफिशिएंसी E फॉर, वहां पर मैंने लेक्चर में T1 डाला है टाइम के लिए, यहाँ पर एफिशिएंसी है तो E1, और यहाँ पर W2 equals to M two T two E two और यहाँ पर डब्ल्यू वन। देखिए यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है मेरा, ये वाला पार्ट अगर हम मान ले इसके लिए टी के लिए मान लेते हैं, और ये वाला जो आपका, ये वाला जो पार्ट टू वाला पार्ट है इसकी हम मान लेते हैं क्यू के लिए, राइट। तो देखिए मेरा M number of one person one ही है, एफिशिएंसी मेरा कितना दिया हुआ है, अगर हम देखें अनुपात तो तीन दिया हुआ है, और डी वन का वैल्यू नहीं पता, वो जो उसी का तो रेशियो निकालना है, डी वन और ये थ्री। वर्क जो है इक्वल कर रहा है, यानी कि दोनों को वर्क इक्वल होगा, यानी कि डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू का वैल्यू पुट नहीं होगा, वन वन होगा तो काट देंगे या फिर गुना भी कर देंगे तो वही वैल्यू आएगा, इसलिए रहने देते हैं। यहाँ पर भी एम टू का वैल्यू वन है तो वन ही रहने देगा, और डी टू का वैल्यू डी टू डाल देते हैं, और एफिशिएंसी का वैल्यू जो दिया हुआ है वो आपका फोर दिया है। हम क्या करते हैं, डी टू को इधर लेके आ जाते हैं, ये डी वन और ये तुम आपका डी टू और ये फोर बाई थ्री। तो आपका जो वर्क एफिशिएंसी, मतलब आपका जो काम करने का जो दिनों का जो रेशियो बोल रहा था, काम करने को बोल रहा हूँ, दिनों का जो अनुपात था वो कितना निकला, चार अनुपात तीन। सिंपल था। अगर हमको ये फॉर्मूला नहीं पता होता, ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होता तो हम उसको लेट करके निकालते, तो उसमें मेरा टाइम काफी ज्यादा जाता। ये मैंने समझाने के लिए आपको ये फॉर्मूला लिखा। मैं तो आ, अगर मेरा ये कॉन्सेप्ट ऑलरेडी क्लियर रहता तो मैं यहाँ से डायरेक्ट बनाता ना, यहाँ से बनाता और ये यहाँ पर मेरा आंसर आ जाता। कितना, एक दो तीन लाइन में मेरा आंसर खत्म। क्लियर। नेक्स्ट आते हैं, ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको उस लेक्चर में बताया नहीं है, ये कॉन्सेप्ट को हम इस लेक्चर में डिस्कस भी करेंगे और समझेंगे भी। इस तरह का सवाल अगर दिया रहे तो कैसे बनाना है। यहाँ पर दिया है छह पुरुष आठ लड़के एक काम को दस दिन में खत्म कर देते हैं। छह लड़के मतलब छह पुरुष और आठ लड़के, और यहाँ पर 26 पुरुष 48 लड़के जो है उसी काम को दो दिन में, ये लोग दस दिन में करते हैं, ये दो दिन में। तो अगर पंद्रह पुरुष और बीस लड़के मिल जाए तो इस काम को कितने दिन में करेंगे, क्या करेंगे हम। सबसे पहले क्या करेंगे कि पुरुष और लड़के जो है उसके एफिशिएंसीज का ये निकाल लेंगे, क्या बोलते हैं आपको, आ, वो कितने की इक्वल्स आता है ये। तो हम सिंपली ये टेन जो है ना ये दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टेन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी मैन, और ये टेन मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ बीच में प्लस दे देते हैं। एट बॉयज़ ये हुआ कैसे वो हम आपको समझाते हैं यहाँ पर। आ, कि अगर छह आदमी यानी कि हम मैन को एम मान लिए प्लस आपका एट बॉय जो है एक काम को जो है दस दिन में करते हैं। तो एक दिन में कितना काम करेंगे? इसको मल्टी मतलब एक दिन में अगर हमको काम कंप्लीट कराना पड़ेगा तो उसका नंबर्स ऑफ़ पर्सन को बढ़ाना पड़ेगा तो इसलिए हम ऊपर सब क्या कर दिया, उससे दस से मल्टीप्लाई कर दिया। तो जिसके कारण से ये आपका एक दिन में कंप्लीट कर दिया। इसको हम इक्वेशन वन मान लेंगे। मैं आपको बाद में बताऊँगा बहुत सारे स्टेप्स जो होगा यहाँ पर स्किप करूँगा, उसको डायरेक्ट बनाऊँगा। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है एक्सप्लेन करने के लिए मैं हर एक स्टेप्स को लिख रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से एकदम क्लियर में क्लियर कट कॉन्सेप्ट आ जाए। तो यहाँ पर फिर नेक्स्ट क्या है कि 26 आदमी जो है प्लस 48 लड़के बॉयज़ जो है मिलके जो है किसी काम को दो दिन में करते हैं। तो एक दिन में कितना करेंगे? इससे गुना कर देंगे दोनों को मतलब दो इससे भी दो से तो छप्पन हो जाए, ये बावन हो जाएगा और ये आपका छियानवे हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स, ये एक, ये इक्वेशन टू हो गया आपका। ये इक्वेशन और वन और टू को इक्वल कर दे तो हम जो लिखेंगे वो sixty man plus eighty boy equals to fifty two man plus ninety six boy. एक मिनट, ये आपका बॉय। तो अगर हम क्या करें, मैन मैन को एक साथ कर दे तो अगर माइनस होगा तो यहाँ पर आ जाएगा एट मैन, और यहाँ पर से एटीज में से नाइनटीन यानी कि आपका सिक्सटीन बॉय, तो आपका एक मैन जो हो जाएगा वो टू बॉय के बराबर है। क्लियर है? अब हम क्या करेंगे, वहाँ पर ये जो ऊपर में ये फॉर्मूला लगा था ना, ये वाला M one D one E one W two equals to M two D two E two W one, ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर भी पुट करेंगे। लेकिन देखिए यहाँ पर एक चीज पहले हम क्लियर कर लेंगे कि यहाँ पर छह पुरुष, छह पुरुष दो, एक पुरुष दो लड़के के बराबर, छह पुरुष यानी कि बारह लड़के, बारह प्लस आठ यानी कि बीस, बीस जो लड़के हैं दस दिन में वो काम कंप्लीट करते हैं। एम के जगह पे बीस पुट कर दिए, डी ये वाला जो एम था ना, ये फॉर्मूला एम वन की जगह पे बीस और डी वन की जगह पे आपका दस, वो पुट कर देते हैं, इक्वल्स टू आपका यहाँ पर पंद्रह है ना, तो पंद्रह गुना दो करेंगे तीस, क्योंकि एक लड़के एक पुरुष दो लड़के के बराबर तीस और बीस पचास, और मेरा जो D2 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो दिन ही पूछ रहा है ना कितना दिन में काम करने वाला है तो D2 को इधर ही रहने देते हैं और इस 50 को उधर भेज देते हैं। 200 बटे पचास, यानी कि आपका चार दिन। आगे आपका वैल्यू क्लियर है यहाँ पर फोर डेज़। अब देखिए यहाँ पर हम कौन कौन से स्टेप्स को हटा देंगे, मतलब क्या करना है, मेरा यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट होता है मैथ्स। अगर हम सही ढंग से बनाए, मतलब स्टेप्स मेरा कॉन्सेप्ट के साथ, तो यहाँ से मेरा मैथ्स कंप्लीट हो जाएगा। कैसे कि हम सिंपली क्या कर देंगे, ये दस को जो है ना, ये इसके साथ एक बार, इसी दस को हम इसके साथ एक बार, और ये जो दो है ना, दो एक बार इसके साथ और दो इसके साथ मल्टीप्लाई करके दोनों को एक दूसरे के इक्वल कर देंगे। सिक्सटी एम और eighty B equals to fifty M, fifty two M और नाइन्टी सिक्स बी, उसके बाद कैलकुलेशन करके आंसर निकालना है। आई होप ये आप लोगों का टाइप ए और टाइप बी क्लियर है। तो आराम से आप लोग बैठ जाइए, बुक्स वगैरह खोल के, जो भी बुक्स है आपके पास <clears throat> उससे पढ़िए, और इस तरह का जितने भी टाइप्स का है उसको धड़ाधड़ सॉल्व कीजिए। अगर इस तरह के सॉल्व करने में कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट बेझिझक होके पूछ सकते हैं। मेरा नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप लिंक वगैरह सब डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। आप ग्रुप में ज्वाइन भी कर सकते हैं, जहाँ पर फ्री डाउट सेशंस होते हैं, जहाँ पर आप पूछ सकते हैं any time twenty four into seven है। ठीक है, तो <clears throat> देखने के लिए शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो आ रहा है जिसमें हम लोग नेक्स्ट टाइप्स यानी कि बी सी डी के बारे में डिस्कस करेंगे।